अरे आ गए तुम, आस तो बहुत देर लगा दी, मैं कब से तुम्हारा इंतजार कर रही हूं खाने पर, पता है आज मैंने तुम्हारा फेवरेट खाना बनाया है, चुलो जल्दी से हाथ मुदू के आजो, फिर दोना साथ में डीनर करते हैं, हम, अच्छा, तुने मेरा साही पनीर, हाँ, हाँ, वही बनाया है, चुलो अब जल्दी से डीनर फिनिश करो, और फिर खाना खाने के बाद, थोड़ी देर बाहर आंगर में बैठेंगे, ठेंडी हवा में, ठीक है, चुलो जल्दी से खालो, आज साही पनीर जो तुमने बनाया था ना, उसका स्वात बिल्कुल तूटके पड़ते थे, अच्छा बताओ, तुम्हें याद है, कि हम पहली बार कहां और कैसे मिले थे, मैं भी देखती हूँ, तुम्हारी यादास कितनी तेज है, हाँ यार, याद है मुझे, जब हम पहली बार मिले थे, वो बस स्टैंड पर, हाँ, मुझे बागे बागे मेरे पीछे पीछे आये थे, जब मैं बस में बैठ गई थी, वो भी क्या दिन थे, वो बस स्टैंड, जहां हम पहली बार मिले थे, अरे यार, कितना टाइम हो गया, ये बस कब आईगी, ओफिस के लिए लगता है, आज भी लेट हो जाओंगी, फिर बहुस से वो ही चिक-चिक-पिक-पिक डाट सुननी पड़ी है, एक्स्क्यूज मी मैं, ये अंधेरी वाली बस निकल गई है, क्या है, आई थेंग, अभी नहीं आई, क्यूंकि मैं भी उसी बस का वेट कर रही हूँ, ओ, इफ यो डॉंट माइंड मैं, अंधेरी में आप क्या करती है पर आप क्या करते हैं, अभी अभी जोइन किया है, वैसे आप अंधेरी में कौन से ओपिस में काम करती हैं, मैं, मैं वहाँ कॉर्परेट ओफिस में हूँ, और आप, अरे, मेरा ओपिस भी आपके ओपिस के बगल में ही है, जो पीछे वाली बिल्डिंग है, अरे, बाते करत अच्छा तो क्या आप डेली इसी नंबर वाली बस से जाती हैं ओफिस हाँ मेरा टाइमिंग बस का यही है और आप भी इसी बस से जाते हो क्या एक्छले मैंने पहले आपको कभी नहीं देखा आज फर्स्ट टाइम ही मैंने आपको देखा है अच्छा अब मैंने अभी अभी जोईन किया आना तो कुछ दिन तक तो मैं कैप से जाता था अभी मैंने बस से जाना सुरू किया है चलो अच्छा है अगर आपका टाइमिंग भी यही है तो हम लोग साथ में निकल सकते हैं अच्छा अब मैं चलती हूँ मेरा ओफिस आ गया है फिर कभी मिलते हैं ठीक है ओके चलो बाए कल मिलते हैं मोनिंग में हाँ यार एक्चुली वो दिन जब तुम बाए बोलके मुझे चली गई थी न बस में उसके बाद मैं सामको जब ओफिस से घर आया तो मैं रात बर तुमारे बारे में ही सूचता रहा पता नहीं क्या एक अटेच्मेंट सा हो गया था तुमसे हाँ मुझे याद है अरे तुम्हें वो याद है जब तुम्हें एक बार अचानक से मुझे ग्रोश्री शॉप पे भी मिल गये थे मैं कितनी सर्प्राइजड हो गई थी तुम्हें देखके अच्छा हाँ वो वो तो मुझे याद है जब तुम्हाँ पे कद्दू खरीद रही थी येस सारा समान मैंने ले लिया है कुछ और तो नहीं बचा नई शायद कुछ नहीं बचाया जो बचा होगा नेक्स टाइम में ले लूँगी हाँ चलो इसी का बिल कराती हूँ अरे यार कहीं मैं कुछ भूल तो नहीं रहा हूँ आई तिंक मेरा सारा समान हो गया है हाँ चलो इसी का बिल कराती हूँ अरे आप भी यहाँ पर अरे आप भी यहाँ पर यहाँ कैसे अरे मैं भी यही पर सोपिंग करने के लिए आता हूँ अरे लास्ट टाइम वो जल्दबाजी में मैं आपका नाम पूछना बूल गया और क्या आप अपना नंबर सेर करेंगे मेरे साथ हाँ हाँ क्यों नहीं एक्चल मैं मैं भी सोच रही थी कि आपका नाम पूछ हूँ मैं भी उस दिर आपका नाम पूछना ही भूल गई वैसे अच्छा लगा आपको यहाँ पर देखके अरे यह क्या आप कद्दू ले रहे हो अच्छा तुम्हें वो इवनिंग याद है जब हम लोग पार्क में मिले थे हाँ याद है मुझे वो शाम जब तुमने मुझे प्रपोस किया था वो शाम मैं कैसे बूल सकती हूँ कितना स्पेशल फिल कर आया था तुमने मुझे अरे यार कितना टाइम होगी अभी तक नहीं आई और कितना बेट कराएगी अरे तुमने यहाँ मुझे अचानक ऐसे क्यों बोला लिया वो भी इतनी रात को अरे वहाँ क्यों खड़ी हो आओ यहाँ पर बैटो ना बैट के बात करते हैं मुझे तुमसे कुछ जरूरी बात करनी है हाँ बोलो तुम्हें मुझसे क्या जरूरी बात करनी है लो अब मैं तुमारे पास भी आकर बैट गई अरे जो बोलना है बोलो ना इतना क्यों शर्मा रहे हो ऐसी क्या बात है जो तुम्हें बोलने में इतना टाइम लग रहा है एक्चली मैं मैं बोलना चाहता हूँ कि मैं तुमसे प्यार करने लगा हूँ and I want to marry you क्या तुम मुझसे साधी करोगी हाँ मैरी? हाँ मैं तयार हूँ एक्चली मैं भी तुम्हें पसंद करने लगी हूँ पर उससे पहले हम शादी करें तुम्हें मेरे घर में आके मेरे पेरेंट से बात करनी होगी हाँ हाँ क्यों नहीं मैं संडे आ जाता हूँ तुम्हारे पेरेंट से बात करनी होगी आई बहुत अच्छा लगा मुझे हमारी जो बी तीवी यादे हैं उनको फिर से याद करके हाँ अच्छे चलो टाइम बहुत हो गया है चलो चलकर सोते हैं और बहुत रात हो गई है सुभा तुमें जल्दी उठना है और आफिस भी जाना है और मुझे भी फिर बहुत काम है चलो चलते हैं